हेलो दोस्तो आपका इजी क्राफ चैनल पर स्वागत है आज की इस वीडियो में हम सुन्दर आईजी फ्लार स्टिक्स बनाना सिखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं फ्लार स्टिक्स बनाने के लिए हम लोग को कुछ ब्रोमिस्टिक्स चाहिए क्रेप पेपर, फेबिकॉल, थर्मकॉल and पुश्पिन सबसे पहले ब्रोमिस्टिक को कलर कर लेंगे मैंने पहले से कलर कर लिया है कुछ को अक्रेलिक कलर से मैंने किया है कुछ सिल्वर और गोल्डन मैंने किया है तो हम स्टीक से फ्लार बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए क्रेप पेपर को छोटे-छोटे टुकड़े में पाड़ लेंगे तो अब थर्मकोल में होल करेंगे तो अब इसे स्टिक के अंदर डालना है तो अब इसे स्टिक के बास नहीं को होलो करेंगे आप इसे स्टिक करेंगे आए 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 थोड़ा गैप गैप में रखना है थर्मकॉल को आप फैबिकॉल से फिक्स कर देंगे लगाने के बाद यह कुछ इस तरह से दिखेगा अब बीच वारे पार्ट में फ्लार बनाएंगे फ्लार बनाने के लिए एक क्रेप पेपर में ग्रू लगाएंगे इसे बीच में रखके अब प्लेट बनाते जाएंगे चुन्नत ब्रूमिस्टिक के चारो तरफ इसे थोड़ा फ्रील इसको देंगे यह लाश्ट में इसे थोड़ा से नीचे दबा देंगे ताकि यह सट जाएगा इसे उपसे फिर थोड़ा से खेला देंगे इस तरह बीच बीच में फिलाड बनाएंगे करेंगे बीचति हैं झाल झाल । झाल झाल इस तरह से देखिए कितना सुन्दर बन गया इस तरह आप अलग-अलग कलर से अपने ब्रूम स्टिक को सजा सकते हैं एक में दो कलर भी यूज़ कर सकते हैं जैसे मैंने इसमें किया है अलग-अलग कॉंबिनेशन से बना सकते हैं बहुत अच्छा लगेगा I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भोलना